Go, bell bottoms, go, go, bell bottoms, go, bell bottoms, go, go, bell bottoms.
दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे सुपरस्टार Akshay Kumar के फिल्म बेल बॉटम के तीन दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे बेल बॉटम फिल्म ने तीसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर कितनी कमाई की। साथ ही साथ बात करेंगे अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा की एक लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें सुपरस्टार Akshay Kumar की फिल्म बेल बॉटम के बारे में, बेल बॉटम फिल्म को आज रिलीज हुए बॉक्स ऑफिस पर तीसरा दिन चल रहा है। फिल्म ने शुरुआती दो दिनों में कोई खास कमाल तो नहीं किया, लेकिन इस तरह के हालातों में भी फिल्म ने शुरुआती दो दिनों में ठीक ठाक कमाई कर ली है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें कि Akshay Kumar के action thriller film Bell Bottom तीसरे दिन बॉक्स ऑफिस पर कैसा परफॉर्म कर रही है, तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि बेल बॉटम फिल्म को तीसरे दिन थ्री और टू दोनों वर्जन में पब्लिक की तरफ से काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स मिला है, फिर चाहे वो मॉर्निंग वाले शोज हो, इवनिंग वाले या आफ्टरनून वाले। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि बेल बॉटम फिल्म को आज थ्री वर्जन में मॉर्निंग वाले शोज में ऑक्यूपेंसी मिली थी सत्रह परसेंट की, वही आफ्टरनून में उन्नीस परसेंट की और इवनिंग शोज में पच्चीस परसेंट। बात करें टू डी वर्जन की तो बेल बॉटम फिल्म को टू डी वर्जन में तीसरे दिन मॉर्निंग शोज में ऑक्यूपेंसी मिली थी सोलह परसेंट की, आफ्टरनून के शोज में उन्नीस परसेंट की, वही इवनिंग शोज में सत्ताईस परसेंट की। तो दोस्तों यहाँ पे बेल बॉटम फिल्म की जो तीसरे दिन की ऑक्यूपेंसी है उसे देखते हुए लग रहा है कि बेल बॉटम फिल्म अपने तीसरे दिन लगभग तीन करोड़ दस लाख रुपए का नेट कलेक्शन कर सकती है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे बेल बॉटम फिल्म का शुरुआती तीन दिनों में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है लगभग ग्यारह करोड़ रुपए, वही तीन दिनों में इंडिया का ग्रोस कलेक्शन सोलह करोड़ रुपए। बात की जाए ओवरसीज कलेक्शन की तो दोस्तों बेल बॉटम फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों में ओवरसीज मार्केट से कमाई की है पाँच करोड़ पचास लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों बेल बॉटम फिल्म का शुरुआती तीन दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हो चुका है सत्रह करोड़ पचास लाख रुपए। वही दोस्तों बात करें स्टाइलिश स्टार अल्लू अर्जुन की पैन इंडिया फिल्म पुष्पा के बारे में तो दोस्तों सुकुमार के डायरेक्शन में बन रही पैन इंडिया फिल्म पुष्पा, जिस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे अल्लू अर्जुन, रश्मिका मंदाना और इस फिल्म के विलन है फहाद फाजिल। तो दोस्तों आपको पिछले वीडियोस में मैं बता चुका हूं कि अल्लू अर्जुन पुष्पा फिल्म की शूटिंग जोरों शोरों से कर रहे हैं और अभी तक पुष्पा फिल्म की जितनी भी शूटिंग हुई थी उस शूटिंग में अल्लू अर्जुन और रश्मिका मंदाना यानी कि फिल्म के सिर्फ दो लीडिंग स्टार कास्ट ने की थी। लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आज से पुष्पा फिल्म के जो विलन है यानी कि फहाद फाजिल, उन्होंने भी पुष्पा फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि पुष्पा फिल्म के मेकर्स ने आज ऑफिशियल अनाउंसमेंट की है कि फहाद फाजिल ने आज से पुष्पा फिल्म की जो शूटिंग है वो शुरू कर दी है। साथ ही साथ उन्होंने यहाँ पे फहाद फाजिल का एक welcome post भी जारी किया है। तो दोस्तों यहाँ पे अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा की जो शूटिंग है वो लगभग एक महीने के अंदर अंदर खत्म होने वाली है और फिल्म को रिलीज किया जाना है दिसंबर दो 2021 यानी कि इसी साल क्रिसमस के मौके पर। तो दोस्तों यहाँ पे पुष्पा फिल्म को लेकर यही एक छोटी सी अपडेट थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।